आप इस समय आईयूपीएसी पढ़ रहे होगे, आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर लग रहा होगा अरे भाई कितना आसान चैप्टर है। बिलीव मी, बारहवीं में जाते जाते बच्चे ये चैप्टर भी भूल जाते हैं। कई बच्चों को मोल कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा होता फिजिकल में, इसलिए नहीं आता क्योंकि मैं इस चीज को डंके की चोट पे कह सकता हूं, ये तीन चीज जो बच्चा कर लेगा वो अपनी पूरी क्लास के 95% बच्चों से ऊपर होगा। Hello everyone, this is Shobhit Nirwan और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Chemistry के बारे में। सबसे पहले मैं आप सभी के साथ एक रियल लाइफ एक्सपीरियंस अपना शेयर करना चाहता हूं। होता क्या है कि दसवीं में मैंने ऐसे ऐसे बच्चे देखे हैं जो दसवीं में बहुत अच्छा नंबर ला रहे होते हैं, बट वो ग्यारहवीं के मिड टर्म में फेल हो जाते हैं। मैं नहीं चाहता कि इस चैनल पे जो भी बच्चा है वो उस फेल वाली कगार पे पहुंचे। तो जो भी चीजें मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, जो भी एक्सपीरियंस मैं अभी आपके साथ यहाँ पे शेयर करूंगा, मैं चाहता हूं उसका आप भरपूर फायदा उठाएं और साथ ही साथ जो गलती मैंने करी वो गलती आप रिपीट ना करें। शुरुआत करते हैं। सभी को पता होगा यार मेरे बारे में काफी एक फेमस चीज है कि मेरी जो ग्यारहवीं थी वो बहुत ज्यादा बर्बाद थी। मतलब कि मेरे को ग्यारहवीं के कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं थे, मेरे से उसके सवाल नहीं होते थे, मेरे से उसकी जो थ्योरी थी वो याद नहीं रहती थी। तो जब ग्यारहवीं एक पूरी बर्बाद है, इसका मतलब ऑब्वियस सी बात है कि ग्यारहवीं की Chemistry भी बर्बाद होगी। तो मेरी जो ग्यारहवीं की Chemistry थी वो भी बर्बाद थी। तो जो मेरी ग्यारहवीं की Chemistry थी वो भी बहुत ज्यादा खराब थी। ध्यान से सुनते रहना, एक बहुत बड़ा कंक्लूजन यहाँ पे मैं निकालूंगा। बारहवीं में किसी तरीके से मेरे को एक काफी अच्छा बैच मिला। अब वो क्या तरीका है भैया, वो मैंने बता रखा है ऑलरेडी, जो मेरे चैनल पे practical meaning of smart work वाली वीडियो है, शायद आपने देखी हो, नहीं देखी हो तो जरूर देखना। बारहवीं में मेरे को एक काफी अच्छा बैच मिला, बट उस बैच में मेरी फिजिक्स काफी अच्छी हो गई, मेरी उस बैच में मैथ्स काफी ज्यादा अच्छी हो गई, बट मेरा जो Chemistry का टीचर था, टीचर बहुत अच्छे थे, काफी बच्चों को पसंद आते थे, बट मेरे से उनकी वो ट्यूनिंग नहीं बैठती थी। और शायद ऐसा भी होगा क्योंकि मेरी Chemistry इलेवेंथ की बर्बाद थी, इसलिए मेरे को जो क्या बारहवीं की Chemistry थी वो भी कम समझ में आती थी, मेरे को इतनी अच्छी तरह नहीं आ रही थी। तो मैंने कहा चलो ठीक है यार, नहीं आ रही, जैसी आ रही है उतनी समझ लो। अब भाई एंड का टाइम आया, ग्यारहवीं बारहवीं दोनों की Chemistry बहुत ज्यादा लो है, तो मैंने सोचा चलो एक क्रैश कोर्स ले लेते हैं। और हमारे टाइम पे यार जो क्रैश कोर्स होते हैं वो तुम्हारी तरह नहीं ऑनलाइन मिल जाते थे पाँच सौ छह सौ हज़ार रुपए के, ऐसा नहीं था। हमारे टाइम में जो क्रैश कोर्स होते थे वो वही जो आ, तुम्हारे तीस तीस चालीस चालीस हज़ार के क्रैश कोर्स हैं वैसे थे। मैं गया भाई, उसका डेमो बहुत अच्छा मिल रहा था, डेमो बहुत अच्छा लगा मेरे को, मैंने ले लिया क्रैश कोर्स। बट बाद में क्या करा, उन्होंने टीचर ही चेंज कर दिया। ऐसा होता है यार ऑफलाइन में, ठीक है, अब हम उसका नाम नहीं लेंगे कोचिंग का। तो उन्होंने क्या करा, पहले तो बहुत अच्छा डेमो दे दिया, बाद में उन्होंने टीचर चेंज कर दिया, उस टीचर का मेरे को फिर समझ में नहीं आया, तो वो क्रैश कोर्स के भी पैसे गए। फिर मैंने क्या करा भाई, कुछ लोगों से पूछा कि कोई बुक बता दो अच्छी थी, तो मैंने अलग अलग बुक्स ली, जब भी मेरे को Chemistry पल्ले नहीं पड़ी। ओवरऑल मेरी ग्यारहवीं बारहवीं की जो Chemistry थी बहुत ज्यादा वीक थी। अब मैंने कहा चलो ठीक है छोड़ो, नहीं हो रही Chemistry, इसके बिना ही जाके पेपर दे देंगे। तो उस समय हमारे जेईई मेंस के दो अटेम्प्ट होते थे, एक अटेम्प्ट होता था जनवरी में, एक अटेम्प्ट होता था अप्रैल में। तो मेरा जो जनवरी वाला अटेम्प्ट था, जो जनवरी वाला जेईई मेंस का अटेम्प्ट था, जेईई मेंस का अटेम्प्ट था, उस जेईई मेंस वाले अटेम्प्ट में फिजिक्स मेरी अच्छी खासी गई, मेरी मैथ्स काफी सही गई, बट मेरी जो Chemistry थी सबको पता है वीक थी, तो इसलिए भाई मेरी Chemistry के जो नंबर थे वो काफी डाउन गए। अब इसकी वजह से जो ओवरऑल स्कोर था, जो ओवरऑल परसेंटाइल थी, वो काफी ज्यादा लो चली गई।
Chemistry एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि हाईएस्ट स्कोरिंग होता है, उसमें आप कम टाइम में ज्यादा सवाल कर पाते हो क्योंकि आपको सॉल्व नहीं करना होता बैठ के। तो इसकी वजह से जो ओवरऑल परसेंटाइल थी वो डाउन हो गई। अब भाई मैंने कहा चलो ठीक है, जेईई मेन सेकंड टू जो दूसरा वाला अटेम्प्ट है उसमें देखेंगे। जनवरी में ये चीज थी, अब मार्च का टाइम आता है, मार्च का टाइम होता है आपके बोर्ड्स का। तो मेरे को अराउंड डेढ़ से दो महीना यहां पे मिला गया था बोर्ड के पढ़ने के लिए। अब ऑब्वियस सी बात है, जब भाई बोर्ड पढ़ना है तो हमें एनसीईआरटी उठानी पड़ेगी। मैंने जिंदगी में पहली बार, जिंदगी तो नहीं कह सकते, ग्यारहवीं बारहवीं में पहली बार अपनी एनसीईआरटी उठाई और ये जो एनसीईआरटी उठाना था ये पूरा गेम चेंज कर दिया। इस एनसीईआरटी उठाने की वजह से मेरा पूरा गेम चेंज हो गया। मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूं, ये जो चीज है ना, आपको टीचर बोलते होंगे कि यार ग्यारहवीं बारहवीं हमारे भी टीचर बोलते थे कि जो एनसीईआरटी है वही एक चीज है जो कि Chemistry में आपके नैया पार लगाएगी, Chemistry में सिर्फ एनसीईआरटी कर लो, उसके अलावा कुछ नहीं करना। ये सत्य है। एनसीईआरटी एक ऐसी बाइबल, एक ऐसी गीता है जो कि Chemistry में आपके एक भी नंबर नहीं कटवा सकती। मैंने Chemistry की सिर्फ एनसीईआरटी करी, ठीक है, मेरे को इतनी अच्छी तरह समझ में आई बारहवीं की एनसीईआरटी। फिर मैंने क्या करा भाई, मैंने कहा यार सही है, अच्छी तरह समझ में आ रही है, ऐसा करता हूँ ग्यारहवीं की भी वीक है तो ग्यारहवीं की भी मैं एनसीईआरटी कर लेता हूँ। तो मैंने साथ ही साथ ग्यारहवीं की भी एनसीईआरटी कर ली। तो इस चीज से जो मेरे बोर्ड्स के थे, पहली बात तो बारहवीं की एनसीईआरटी बहुत अच्छे से समझ में आई, तो फिजिक्स के भी काफी अच्छे नंबर आए, Chemistry के भी काफी अच्छे नंबर आए और मैथ्स के भी काफी अच्छे नंबर आए, तो बोर्ड की परसेंटेज अच्छी आई। फिर क्या हुआ, मजे की बात कि जब मैंने ये और ये दोनों कर ली थी, इसकी वजह से जो मेरा जो अप्रैल वाला अटेम्प्ट था जेईई मेंस का, जो अप्रैल वाला जेईई मेंस का अटेम्प्ट था, उसमें मेरे Chemistry के स्कोर वापस बढ़ गया, क्योंकि मैंने एनसीईआरटी काफी अच्छी कर ली थी। तो जो भी टीचर ये कहता है कि भाई आपके एनसीईआरटी जो है Chemistry में बहुत ज्यादा नंबर ले आएगी, वो बिल्कुल सही कह रहा है। ये एक एक्सपीरियंस होता है, ठीक है। कई बार क्या होता है, हम किसी चीज में फंस जाते हैं तो हम जाके बड़ों का एक्सपीरियंस लेते हैं, बड़ों के एक्सपीरियंस से आ, क्या कहते हैं, सीखने की कोशिश करते हैं। तो वही चीज है, ये बड़े बिल्कुल सही कह रहे हैं कि एनसीईआरटी जो है आपकी Chemistry में काफी ज्यादा हेल्प करेगी, इसके अलावा और कुछ करने की जरूरत नहीं है। पर भैया इस साल तो एमसीक्यू आ रहे हैं, अब क्या करें? हाँ, अब ये वाली स्ट्रेटेजी जो है अब हम थोड़ा सा ऑप्टिमाइज करेंगे, यूज हम एनसीईआरटी कर रहे होंगे बट कैसे करेंगे वो अब मैं इस स्ट्रेटेजी में समझाता हूं। अब कंप्यूटर स्क्रीन पे आते हैं। अब आते हैं यार अपनी क्लास 11th की Chemistry Term 1 strategy पे। सबसे पहली चीज अपना सिलेबस देख लेते हैं। ये जो डब्बा दिखा रखा है मैंने, ये डब्बा सीबीएसई ने दिया था, इसमें सारी चीजें उन्होंने बताई थी कि ये ये है, इसमें ये जो दो चैप्टर हैं 1 और 2 11 नंबर के आएंगे, 4 का, 6 का, 5 का, 9 का, और टोटल आपका 35 नंबर के एमसीक्यू क्वेश्चन आ रहे होंगे। अब भाई मैंने क्या करा कि जो तुम्हारा सिलेबस है उसमें एनसीईआरटी के जो डिलीटेड टॉपिक्स हैं, उन्होंने एक सिलेबस दिया था बट उन्होंने ये नहीं बताया था क्या क्या डिलीटेड है। तो यहाँ पे मैंने तुम्हारे लिए डिलीटेड टॉपिक्स निकाल दिए हैं। अगर मैं बात करूं some basics concepts of chemistry, जो तुम्हारा चैप्टर नंबर 1 है, इसमें जो 1.2 वाला पार्ट है, भैया 1.2 मतलब देखो जैसे एनसीईआरटी को मैं आऊँ तो एनसीईआरटी में आप ये 1.2 देखोगे, स्टेट्स ऑफ मैटर वाला पार्ट नहीं, ये नेचर ऑफ मैटर वाला पार्ट, ये वाला पार्ट डिलीटेड है, पूरा 1.2 डिलीटेड है, तो आपको ये नहीं पढ़ना है। ऐसे ही 1.5, 1.6 ये हो गया some basic concepts of chemistry. ये जो पीडीएफ है इसकी नीचे लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, भागो मत, आराम से सुनते रहो। आगे हम बात करें तो Structure of Atom में ये दोनों पार्ट डिलीटेड है। इसमें 2.2 में एटॉमिक ऑर्बिटल्स जो है वो डिलीटेड है, बट मैं ये कहूंगा कि ड्रॉबैक्स ऑफ रदरफोर्ड जो है ये पढ़ लेना क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, आगे काम आएगा, ठीक है। ये मैंने इसलिए ग्रीन से लिखा है। फिर आगे मैं बात करूं क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स जो कि Periodic Table है, इसमें ये दोनों पार्ट डिलीटेड है। Chemical Bonding, ये रामबाण है पूरी ग्यारहवीं का। हमारे टीचर जो थे ये कहते थे कि अगर आपको ग्यारहवीं में कुछ भी नहीं आता और आपको सिर्फ Chemical Bonding आती है, मतलब आपको बहुत कुछ आता है, ठीक है। ये चैप्टर इतनी बार रिवाइज कर लेना कि आपको कंठस्थ हो जाए, एक एक चीज आपको इसकी पता होनी चाहिए। Chemical Bonding एक ऐसा सागर है जिसको जो आपके नैया बहुत आराम से पार लगा देगा। अभी नहीं, बारहवीं में भी बहुत ज्यादा काम आ रहा होगा, तो इसको तो बहुत अच्छी तरह करना। सीबीएसई ने कोई डिलीट नहीं करा इसमें, बहुत अच्छी चीज करी, नो डिलीशन, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। आगे मैं बात करूं Redox Reaction में ये डिलीटेड है, Hydrogen में ये वाले पार्ट डिलीटेड है। फिर GOC जो है जनरल ऑर्गेनिक Chemistry, या फिर आप कह सकते हैं ये वाला सात, जो सेवंथ है organic chemistry some basic principles, इसको जनरल ऑर्गेनिक Chemistry GOC भी कहते हैं। तो इसमें 12.8 वाला जो पार्ट है ये डिलीटेड है। तो ये हो गया अपना सिलेबस। अब आते हैं कि भाई जो फाइनल अपनी स्ट्रेटेजी है, क्या क्या चीजें हमें करनी है इसके साथ साथ इसको ऑप्टिमाइज, इसको ऑप्टिमाइज करने के लिए एमसीक्यू के लिए। सबसे पहली चीज है पिक वन चैप्टर। सबसे पहले एक चैप्टर उठा लेते हैं, मान लो हमने चैप्टर उठा लिया some basic concepts of chemistry. अब इसमें क्या करोगे, स्टेप वन, पूरी एनसीईआरटी को प्रॉपरली जाओ और उसके बाद उसके एक्सटेंसिव नोट्स बनाओ। अब भैया ये एक्सटेंसिव नोट्स क्या होते हैं? एक्सटेंसिव नोट्स का मतलब ये होता है कि आपको उन नोट्स को पढ़ने के बाद एनसीईआरटी वापस उठाने की जरूरत ना पड़े, इसे हम कहते हैं एक्सटेंसिव नोट्स। भैया कैसे बनेंगे? एनसीईआरटी पढ़ोगे, एक एक चीज आप ध्यान से पढ़ोगे तभी आप उस नोट्स को बना पाओगे। या फिर अगर आपको ये चीज नहीं करनी है, आप कहीं कोचिंग में पढ़ रहे हो, उन्होंने एक एक्सटेंसिव नोट्स बना रखे हो, वहां पे आपको मिलते हैं, आप लिखते रहते हो, वो अगर हैं आपके पास तो आप वो पढ़ सकते हो, तो कोचिंग के नोट्स से आप पढ़ लिए। या फिर तीसरा जो पॉइंट है, रीड फ्रॉम माय नोट्स। अब भैया ये आपके नोट्स कहां से मिलेंगे? यहीं पे मिलेंगे, इसी चैनल पे मिलेंगे, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। ध्यान से सुनते रहो, भागना मत। ये आपके लिए नोट्स तैयार करे गए हैं, हर एक चैप्टर के लिए एक्सटेंसिव नोट्स हमने बनाए हैं। इस नोट्स को पढ़ने के बाद आपको एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हर एक चीज इसमें कवर्ड है। सबसे पहली चीज इसमें सबसे प्यारा तो आपका ये जो इंट्रोडक्शन वाला पेज है यही है। इसके बाद अगर हम बात करें तो आपको सबसे पहले ओवरव्यू ऑफ चैप्टर दिया हुआ है। भैया ये ओवरव्यू ऑफ चैप्टर का मतलब, इसका मतलब कि आपको पता चल जाएगा कि इस चैप्टर में क्या-क्या चीजें हैं।
तो सबसे पहला आ गया आपका इंपॉर्टेंस ऑफ Chemistry, दूसरा पार्ट आ गया आपका नेचर ऑफ मैटर वाला, जिसमें कि ये ये इसके सब टॉपिक्स हैं। फिर तीसरा जो है properties of matter and their measurements, इसके सब टॉपिक्स ये तीन हैं। फिर चौथा अनसर्टेनिटी ऑफ मेजरमेंट, पांचवा ये, इन सबके सब टॉपिक्स। इससे क्या होता है ना, एक काफी सिस्टमेटिक वे में आप पढ़ रहे होते हो, तो ये चीज इसलिए मैंने ऐड करी है जिससे कि आपको पूरा ओवरव्यू मिल जाए चैप्टर का। अब जो पहला वाला पार्ट है जो क्या है आपका इंपॉर्टेंस ऑफ Chemistry वाला, अब इस पहले वाले पार्ट को यहाँ पे क्या करा होगा इन्होंने एक्सप्लेन कर दिया हमने कि इंपॉर्टेंस ऑफ Chemistry ये पॉइंट वाइज, मैंने पॉइंट वाइज इसलिए रखा है क्योंकि आपको पॉइंट वाइज याद करने में आसानी रहती है। कई बार क्या होता है एनसीईआरटी की लैंग्वेज हमें समझ में नहीं आती, तो इसलिए ये नोट्स इसलिए बनाए गए हैं जिससे कि आपको अगर लैंग्वेज समझ में नहीं आ रही है तो आप इसका रेफरेंस लें और आपको अच्छे से समझ में आए। इसमें लैंग्वेज जो है वो बहुत प्यारी हमने लिखी है जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आए। इससे अच्छे नोट्स आपको इस समय मार्केट में फ्री में कोई नहीं देगा, इस बात की मैं गारंटी देता हूं। हर चीज इसमें हमने इंक्लूड कर दी है, चाहे वो आपके एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स हों, आपके एनसीईआरटी के बीच बीच के क्वेश्चंस हों, आपके एनसीईआरटी की थ्योरी हो, इससे बेस्ट नहीं मिलेगा, इस बात की मैं गारंटी देता हूं। इंपॉर्टेंस ऑफ Chemistry, दूसरा हो गया स्टेट्स नेचर ऑफ मैटर, मैंने यहाँ पे लिखा था। दूसरा जो पार्ट था वो था आपका nature of matter, solid liquid gas, वही चीज यहाँ पे हमने और डिफाइन कर दिया है, आसान भाषा में डिफाइन कर दिया। आप बीच बीच में देखोगे को ऑक्यूपाई कर लेता है, मतलब कि हिंदी में भी हमने लिखने की कोशिश करी है जिससे आपको और अच्छी तरह क्लियर हो। जितने भी फॉर्मूले हैं, प्रॉब्लम नंबर 1.1 आपकी एनसीईआरटी की वो यहाँ पे सॉल्व कर दी गई है। फिर उसके बाद हर एक फॉर्मूला जो होगा वो आपको इसमें मिल जाएगा। 1.2 यहाँ पे ये आ गई। मेरा मेन मोटिव क्या है मैं आपको ये बताता हूँ। आप जेई के लिए तैयारी कर रहे हो, आप नीट के लिए तैयारी कर रहे हो, या फिर आप स्पेसिफिकली बोर्ड के लिए तैयारी कर रहे हो। जो जेई नीट वाले बच्चे हैं ना, मैं चाहता हूं ये अपनी जेई नीट की फोकस ज्यादा करें, इसकी प्रिपरेशन पे ज्यादा फोकस रखें। ये जो स्कूल के एग्जाम्स है ना, इस चीज को मैं कवर करवा दूं, क्योंकि ये चीज जो है ना ये डिस्ट्रैक्टिव रहती है, मेरे को भी पता है। आप आराम से अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो, ये चीज आ गई भाई बोर्ड के, स्कूल वालों ने परेशान करना शुरू कर दिया, इसकी वजह से आपकी जो जेई नीट की प्रिपरेशन है उसमें डिस्ट्रैक्शन आती है, उसमें हिंड्रेंस आ जाती है वो, और फिर उसके बाद लो हो जाती है, उसमें वहां पे रुकावट आ जाती है, वहां पे बैकलॉग होने शुरू हो जाते हैं। तो मैं ये चाहता हूं कि आप इस चीज को यूज करके आपके जो स्कूल के एग्जाम्स हैं वो काफी अच्छी तरह आराम से कवर कर लें। मेन ये मोटिव है मेरे इन नोट्स को देने का, तो इसका आप भरपूर इस्तेमाल करें, ठीक है। तो अगर हम अब वापस इसमें आए तो पहला स्टेप आपका हो गया, अगर आप नोट्स बनाना खुद चाहते हो एनसीईआरटी से तो आप खुद बना सकते हो, नहीं चाहते आपके कोचिंग के नोट्स हैं आप वो कर सकते हो यूज, मेरे जो नोट्स हैं वो आप यूज कर सकते हो। हर एक चैप्टर के नोट्स मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक में दे दिए हैं, सबको यूज करना। बहुत मेहनत लगी है, हो सके तो अपने क्लास व्लास में फैला देना, है ना, मेरे को काफी अच्छा लगेगा, काफी बच्चे मेरे नोट्स यूज करें, ठीक है। एक यही चीज है यार, इसके अलावा हम कहीं से कमाते नहीं हैं, हम कोई कोर्स वगैरह नहीं बेचते, हम कुछ नहीं करते। यही एक चीज़ है जिससे मतलब जो चैनल है यही एक चीज़ है जिससे मेरे को खुशी मिलती है कि भाई लाइक वगैरह मिल गए, सब्सक्राइबर्स मिल गए, बस यही चीज़ है और कुछ नहीं होता, पेड हम कुछ भी नहीं करते। दूसरा जो स्टेप है वो है ऑल इन चैप्टर और बैक एक्सरसाइज क्वेश्चंस आपको करने हैं। आपने नोट्स पढ़ लिए, दूसरा स्टेप रहेगा जितने भी चैप्टर में आपको एनसीईआरटी के जो चैप्टर के बीच में जो क्वेश्चंस होते हैं वो सारे क्वेश्चंस आपने कर लिए। भैया आपने तो इसमें भी डाल रखे थे, सारे नहीं डाल रखे, जो इंपॉर्टेंट है वो डाल रखे हैं।
तो आप इंटेक्स्ट सारे क्वेश्चन कर लोगे, फिर उसके बाद जो बैक एक्सरसाइज वाले क्वेश्चन है वो कर लोगे। भैया इसके सॉल्यूशन ना मिले तो गूगल पे जाओगे, इसके भी सॉल्यूशंस अवेलेबल है, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तीसरा स्टेप होगा इन नोट्स को रेगुलरली रिवाइज करने हैं, इनको या फिर आपके कोचिंग के नोट्स हो या फिर आप खुद बना रहे हो, उनको रेगुलरली रिवाइज करना है। Chemistry एक ऐसी चीज है जिसको आप रेगुलर नहीं रिवाइज करोगे आप उसको भूलोगे, इस बात की 101% गारंटी है। आप इस समय आईयूपीएसी पढ़ रहे होगे, आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर लग रहा होगा अरे भाई कितना आसान चैप्टर है, बिलीव मी बारहवीं में जाते जाते बच्चे ये चैप्टर भी भूल जाते हैं। हमें आईयूपीएसी याद भी नहीं रहता है कि भाई क्या था यार, किस तरह से नोमेनक्लेचर करते थे, क्योंकि उसके बाद आप इतनी सारी चीजें याद कर लेते हो कि वो बहुत पुराना हो जाता है। इसलिए आपको रेगुलर रिवीजन जो है ये जरूरी है Chemistry में, इसके बिना आप Chemistry भूलोगे, गारंटी है। तो इसलिए आपको नोट्स रेगुलरली रिवाइज करने हैं। चौथा जो स्टेप होगा वो होगा एग्जाम्पलर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कर लो। ये हर एक सब्जेक्ट के लिए मैं बोलता हूँ, क्यों बोलता हूँ? क्योंकि आपका एनसीईआरटी से पेपर बन रहा है तो एग्जाम्पलर में से जो डायरेक्ट क्वेश्चन है एमसीक्यू वो उठ के आ सकते हैं। अब भैया एग्जाम्पलर कहाँ से मिलेगी? आप जाओगे यार सिंपल गूगल पे जाना है, ठीक है, और गूगल पे जाने के बाद आपको लिखना है exemplar class eleventh chemistry chemistry exemplar PDF, ठीक है। एनसीईआरटी की जो वेबसाइट है इस पर आप जाओगे, फिर इसके बाद यहाँ क्लास इलेवेंथ पे जाओगे, इलेवेंथ पे जाने के बाद आप नीचे जाओगे Chemistry पे, ये पहला चैप्टर है, इसमें आपको पूरे एग्जाम्पलर की पीडीएफ मिल जाएगी, कहीं पैसे जरूरत करने खर्च करने की जरूरत नहीं होगी। ये एग्जाम्पलर आपको मिल गई, इसके सारे एमसीक्यूज जो हैं वो आपने याद कर लिए, मतलब याद नहीं कह सकते, मतलब हाँ Chemistry में तो याद ही कहेंगे, ये आपने कर लिए। अब भैया इसके आप थोड़े से ये भी बताओ कि सॉल्यूशंस कहाँ से मिलेंगे। आपने ये लिखा था class eleventh chemistry chemistry exemplar PDF, इसमें साथ में लिख दो सॉल्यूशंस, ठीक है। तो आपको बहुत सारी प्राइवेट वेबसाइट्स मिल जाएंगी, तो उन सभी वेबसाइट्स में आपको इसके सॉल्यूशन भी मिल जाएंगे अगर आपको सॉल्यूशन की जरूरत हो तो। ये आ गया अपना चौथा पॉइंट कि आपको एग्जाम्पलर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने हैं। तो आपने एक चैप्टर उठाया, उसके नोट्स आपने खुद बनाए, मेरे यूज करे, कोचिंग के यूज करे, आपकी मर्जी, नोट्स कर लिए। नोट्स के बाद आपने एनसीईआरटी की इंटेक्स्ट एक्सरसाइज और बैक एक्सरसाइज कर ली, फिर उसके बाद आपने उन नोट्स को रेगुलरली रिवाइज करा और साथ ही साथ आपने एग्जाम्पलर कर ली। ये चार चीजें हैं। इसके अलावा आपको कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है। आपके स्कूल में आपको कुछ क्वेश्चंस दे रहे हैं, मंडे टेस्ट वगैरह हो रहे हैं, उन क्वेश्चंस को कर लो, क्योंकि जो आपके ग्यारहवीं का एग्जाम है क्या पता वहीं से कुछ कुछ क्वेश्चंस उठ के आ जाएं जो आप टीचर दे रहे हैं। तो जो भी आपके स्कूल में पेपर्स हो रहे हैं, मंडे टेस्ट हो रहे हैं, हाफ जो भी बीच बीच में प्री बोर्ड या जो भी हुए हों टेस्ट वगैरह, उनके जितने भी क्वेश्चंस हैं वो एक बार रिवाइज कर लिए। इसके अलावा कहीं जाने की जरूरत नहीं है। ये भी बहुत ज्यादा बोल रहा हूँ, एनसीईआरटी के अलावा कुछ नहीं आता, ये बात गारंटी है। तो ये आपकी हो गई स्ट्रेटेजी। अगर हम बात करूं कुछ प्रो टिप्स मैं आपको दे दूं। सबसे पहला, अगर आपको इलेवेंथ क्लास की Chemistry आप अभी शुरू कर रहे हो और आपको उसको अंडरस्टैंड करने में दिक्कत आ रही है, आपको वो अच्छी तरह समझ में नहीं आ रही है, तो आपकी जो वीक है वो है नाइन्थ और टेंथ की Chemistry. तो आप क्या कर सकते हो कि नाइन्थ टेंथ की जो Chemistry की बुक है, एक बार Chemistry की एनसीईआरटी के जितने भी चैप्टर्स हैं, कुल मिला के सात आठ होंगे, ठीक है, टोटल Chemistry फिजिक्स और बायो उस समय तो एक ही बुक में होती थी, तो Chemistry के तो कम ही चैप्टर हैं, तो वो चैप्टर्स आप एक बार पढ़ लो ऊपर से। इससे क्या होगा, आपके बेसिक्स वापस स्ट्रांग हो जाएंगे, जिससे कि आपको इलेवेंथ की जो Chemistry है, कई बच्चों को मोल कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा होता फिजिकल में, इसलिए नहीं आता क्योंकि हमने नाइन्थ का मोल कॉन्सेप्ट याद नहीं है, रिवाइज्ड नहीं है। एक बार आप नाइन्थ का मोल कॉन्सेप्ट रिवाइज करोगे, आपको वापस इलेवेंथ का मोल कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। इस तरीके से हमें करना है। दूसरा जो टिप है वो ये है, एक पेज ले लो और उस पेज में जितने भी आप फॉर्मूले याद करते जा रहे हो उसको लिखते रहो, ठीक है। आज एक पेज बना लिया, मान लो आज आप Chemistry स्टार्ट कर रहे हो, आपने एक पेज साथ में रख लिया, कोई फॉर्मूला आया, कोई कांस्टेंट की वैल्यू आई, उसमें लिख ली, ठीक है। इससे आपका क्या होगा कि बाद में आपको रिवीजन करने में एक टाइम पे लास्ट जो वन लास्ट टाइम रिवीजन होती है, लास्ट मिनट रिवीजन होती है, वो उसी पेज से हो जाएगी। तो आपके फॉर्मूला याद हो गए, आपको कांस्टेंट की वैल्यूज याद हो गई। और एक एक साथ साथ ये चीज़ कि एक कन्वर्जन टेबल है आपके नाइन नंबर पेज में एनसीईआरटी की, उसको भी अच्छी तरह उसमें ड्रॉ कर लेना और उसको याद करते रहना, वो ज़्यादा ज़रूरी है। तीसरा ये पॉइंट है उनके लिए जो कि अपने नोट्स खुद बना रहे हैं, जिनका ये मन है कि भाई मैं अपने नोट्स खुद बनाऊंगा। कभी भी जो अपने नोट्स बना रहे हो आप Chemistry के, वो पहली रीडिंग में नहीं बना रहे कि भाई आज मैंने चैप्टर नंबर वन उठाया, उसकी Chemistry की एनसीईआरटी की रीडिंग मारी और अब मैं साथ साथ में उसके नोट्स भी बना रहा हूँ। पहली रीडिंग में नोट्स अच्छे नहीं बनेंगे। पहली रीडिंग में आपको हर एक चीज़ इंपॉर्टेंट लगेगी। जो मैंने भी नोट्स बनाया ये पहली रीडिंग में नहीं बने, इसमें हमारी जान निकल गई बनाने में। पहले आप इसका रफ बनाते हो, फिर उसके बाद उसको प्रिंट करते हो, फिर उसके बाद उसमें कमियां निकालते हो, फिर उसके बाद उसको और कलर्ड करते हो, फिर उसमें फ्रंट पेज लगता है, फिर वापस प्रिंट होते हैं, उसमें और कमियां निकलती हैं, फिर वो कुछ बच्चों से वेरीफाई होते हैं, फिर वो आपके पास जाते हैं। तो अगर आप अपने आप नोट्स बनाने की जो आ, वो है टैलेंट दिखाना चाहते हो, अपने आप नोट्स बनाने का दम दिखाना चाहते हो, तो पहली जो गो फर्स्ट रीडिंग होती है एनसीईआरटी की, उसमें मत बनाना। दो तीन रीडिंग आपने बना ली, लगा ली, साथ ही साथ आपने कुछ क्वेश्चंस कर लिए, तो आपको और अच्छी तरह पता चल जाएगा कि इसमें क्या चीज सच में इंपॉर्टेंट है, तब उनको आप अपने नोट्स में लिखना। ये कुछ चीजें थी जो कि मैं आपको Chemistry में बोलना चाहता हूं। हर एक नोट्स की पीडीएफ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसको डाउनलोड कर लेना। आप जेई नीट वाले बच्चे हो, उस पर ज्यादा फोकस करो, उसकी तैयारी में बैकलॉग नहीं आना चाहिए, उसका बैकलॉग जो होगा वो इससे ज्यादा दुखेगा। हमें क्या है, अगर आप जेई नीट वाले बच्चों कितना आपको जेई के लिए पचहत्तर परसेंट चाहिए होते हैं ना अपने बारहवीं के बोर्ड के एग्जाम में, बहुत आराम से आ जाएंगे। तो जरूरी नहीं है इसमें आपको हंड्रेड परसेंट स्कोर करना है। एम हम बड़ा करेंगे, बिल्कुल अच्छी बात है, एम हम अच्छा रखेंगे, बट ये नहीं है कि इस पे ज्यादा फोकस करने की वजह से हमने जेई की जो प्रिपरेशन है या नीट की जो प्रिपरेशन है उसमें कमी कर दी। ये सेकेंडरी चीज है, ठीक है, मैं इसको खुला बोल रहा हूँ, बोलना नहीं चाहिए, बट हाँ इस पे ज्यादा फोकस हमें नहीं करना है। जितनी हमारी तैयारी हुई है एमसीक्यूज के लिए आप वैसे ही बहुत अच्छी तरह पढ़ रहे होते हो, जेई नीट वाले सिर्फ एमसीक्यूज के लिए पढ़ रहे होते हैं, तो आपको इतनी दिक्कत नहीं आएगी इस चीज में, ठीक है। तो जितने नोट्स दिए गए हैं उनको अच्छी तरह हमने पढ़ लिया है। एनसीईआरटी एक बार हमने बैक एक्सरसाइज कर लिया है, इंटेक्स्ट कर लिया है, एमसीक्यूज हमने ऑब्जेक्टिव के लगा लिए हैं एग्जाम्पलर के, कुछ नहीं करना इसके अलावा, आराम से हर एक क्वेश्चन आपसे हो जाएंगे।
तो तब तक के लिए भाई पढ़ना है, फोड़ना है, कहर मचा देना है और आग लगा देनी है। मुश्किल लग रही होगी ग्यारहवीं, मुझे पता है, मेरा भी यही फेज निकला था। धीरे धीरे हर चीज आसान होती रहेगी, ठीक है। आप ग्यारहवीं में धीरे धीरे जाओगे तो आपको पता चल जाएगा कि यार मैं क्या गलती कर रहा था। मैं जो गलती करता हूं वो मैं आपको बता देता हूं। कुछ गलती होती है जो कि हर एक बच्चे के लिए अलग अलग होती है, हर एक बच्चा अलग अलग फेस कर रहा होता है, तो वो गलतियां आपको ग्यारहवीं के एंड तक पता चल जाएंगी, जिससे कि आप बारहवीं में उसे रिपीट ना करो। सिंपल सी चीज है, गलतियां सबसे होती हैं, बस मेन चीज ये है आप उस गलती को रिपीट ना करो, बस आप आराम से जीतोगे। आप ग्यारहवीं में हो, आपको मुश्किल लगेगी, सबको लगती है। आपके आसपास वाले बच्चे ठीक है अच्छा स्कोर कर रहे होंगे, मुश्किल उसको भी लग रही है, ठीक है उसके अच्छे स्कोर हो रहे हैं, क्या पता उसने थोड़ी जल्दी उस चीज को कोप अप कर लिया हो, आप भी कर लोगे। एंड में आपको भी जेई का एग्जाम देना है, उसको भी जेई का एग्जाम देना है, सिलेबस उसके लिए भी उतना है, आपके लिए भी उतना है, तो एंड टाइम तक दोनों का सेम सिलेबस होगा, दोनों पॉइंट ही आएगा कितनी कौन रिविजन्स मारता है। तो इसलिए रिविजन्स अच्छे से हमें करनी है, हर एक क्वेश्चन हमें अच्छे से करना है, हर एक चीज हमें, कॉन्सेप्ट हमें याद होना चाहिए। ग्यारहवीं में मात्र तीन चीजें हैं जेई नीट वाले बच्चों के लिए जो मैं बोलता हूं। ग्यारहवीं के लिए आपने अपने नोट्स कर लिए, आपने अपनी मॉड्यूल कर ली कोचिंग की, और साथ ही साथ आप रेगुलर डीपीपी कर रहे हो। इन तीन चीज के अलावा आपको एक बुक उठाने की, एक पन्ना उठाने की जरूरत नहीं है। मैं इस चीज को डंके की चोट पे कह सकता हूं, ये तीन चीज जो बच्चा कर लेगा वो अपनी पूरी क्लास के 95% बच्चों से ऊपर होगा, क्योंकि बच्चे ये भी नहीं करते और चीजों में भटकते रहते हैं। तो इसलिए ये तीन चीजें करनी है आपको जेई नीट के लिए। बोर्ड के लिए मैंने आपका संभाल ही लिया है। फिजिक्स के लिए आपको क्या चीज चाहिए वो आप एक बार कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, मैं आपको हर एक चीज प्रोवाइड कर दूंगा जो आप चाहेंगे। तब तक के लिए वही बाय, पढ़ो फोड़ो, कहर मचाओ, आग लगाओ, जाके पढ़ाई करो, मन लगा के पढ़ाई करो। बाय बाय, जाओ, टेक केयर।